नमस्कार दोस्तों, अमेजिंग इंटर्टेमेंट पर एक बार फिरसे सौगत जै हिंद, जै भारत दोस्तों, मैं मदनलाल आजाद, ठगी पीड़े जमा करता परिवार और All India Bike Board Taxi Union आज दिनांग 17 दिसम्बर 2022 को आपके समक्ष पस्तुत हूं राजधानी दिल्ली से कुछ खास खबर हैं, खास समाचार आपको बताने के लिए वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं आप सब से अनरोध करूँगा कि आप जो भी साथी हमारे यूट्यूब चैनल पर नए आएंगे या जो इसे सुनते हैं लेकिन जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब साथी इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको घर बैठे अपडेट मिलती रहे description के मारफ़त वो सब लिंक मिलते रहें जिनके माध्यम से आपको भुगतान के फारम मिल सकते हैं मुफ्त में आपका भुगतान मिल सकता है आपकी जमारासी आपको आपके नज़दी की जिला अधिकारी कलेक्टर के माध्यम से वापस मिल सकती है दोस्तो मिशन भुगतान भारत यात्रा कारिक्रम टू 30 नवंबर 2022 से लगातार जारी है और मिशन भुगतान भारत यात्रा टू की अगली कड़ी में आज मैं दिल्ली से जारखंड की राजधानी राची के लिए प्रस्थान कर रहा हूँ 19 तारीक को हम जारखंड के मुख्यमंत्री आवास पर सभा करेंगे मुख्यमंत्री का घेराव करेंगे और जारखंड में अनिमे जमायोजनाय पावंदी कानून 2019 बटस एक टू जिरो वन नाइन को लागू करने की मांग करेंगे इसकी अनुपालना सुनिश्चित कराएंगे और जारखंड के जितने भी ठगी पीड़े जमा करता परिवार हैं चाहे हो वो सहारा इंडिया के हूँ P.A.C.L. के हूँ साइप्रशाद के हूँ Z.O. International के हूँ केमुना के हूँ JKB के हूँ विश्वामित्र के हूँ HBN के हूँ समरद्धा जीवन के हूँ राधा मादव कॉर्परेशन लिमिटेड के हूँ बाइक बोट, हेलो टेक्सी, टॉप राइट आदर्स क्रेडिट, किसान एग्रो ट्रिनेटी मल्टी स्टेट यूनाइटेड इंडिया और जितनी भी ठक कंपनीज या ठक क्रेडिट कॉपरेटिव सुसाइटी हैं साइप्रशाद, साइप्राम, स्री राम अलकेमेस्ट और भी जो जो हूँ बहुत सारी हैं, दो लाख हैं किसके नाम बताऊं जो भी ठक कंपनी या ठक क्रेडिट कॉपरेटिव सुसाइटी जारखंड के अंदर कारेड़त रही हैं जिनोंने जारखंड की जनता के साथ ठगी की है उन सब के खिलाफ मुख्यमंत्री को मेमोरिनम देंगे कारेवाई सुनिश्चित कराएंगे और सबका भुगतान बड़ सेक्ट 2019 के तहट 180 दिन के अंदर-अंदर करवाने की मांग करेंगे दोस्तों 19 तारीक को मैं राची रहूँगा मुख्यमंत्री के आवास का घिराव करेंगे वारतालाप करेंगे मुख्यमंत्री से आप सब साधर आमंत्रे थे हैं 20 19 दिसंबर को मुख्यमंत्री के यहां 20 दिसंबर को गुमला में और 21 दिसंबर को भी जारखंड के एक जनपद में कारिक्रम होगा मुझे नाम याद नहीं आ रहा है उसका दोस्तो लेकिन तीन दिन का करिक्रम मेरा जारखंड के अंदर रहेगा 19, 20, 21 दिसम्बर उसके बाद में 23 दिसम्बर को उत्तर प्रदेश के महु पहुँचूंगा अब तमाम लोग जो भी मगु के आसपास के हों वो सब सादरा मंत्रित हैं 26 दिसम्बर को हमीरपूर में रहुआ उत्तर प्रदेश में 27 दिसम्बर को महँभा रहुआ 28 दिसम्बर को चित्रकूट रहुआ और 30 दिसम्बर को दोस्तों राजस्थान में मुख्यमंत्री का घेराव करेंगे जबरदस्त रंग से ताके और यदि वो हडपती हैं भागती हैं कोई गैर कानूनी कारूबार करती हैं तो बरटस एक्ट के तहट उनके खिलाप सक्त कारवाई की जाएगी और जो पीड़े तो होंगे जमा करता होंगे उनका पैसा सरकार 180 दिन में 2-3 गुणा तक वापस करेगी ये ब्यवस्था है और आस्ट्र भी है उडिशा भी है बंगाल भी है करनाटक भी है मध्य प्रदेश भी है चतीस गड़ भी है जार खंड भी है यूपी भी है हर्याना भी है माचल भी है उत्तरा खंड भी है मैं बहुत सारे राज्यों में पहुंच चुका हूं जहां जहां मिशन भुगतान भारत यात्रा पहुंचती है, वहां वहां अनुपालना सुनिश्चित हो जाती है, बाकी जगहों पर अभी बट्स Act के तेहत कोई भी कारवाई, राज्य सरकारें या केंदर सरकार करने को तत पर दिखाई नहीं देती है इसलिए दोस्तों मिसन भुकतान भारत यात्रा के माध्यम से हमें देश के 20 करोड ठगी पीडित जमा करता परिवारों को जगाना है एक जुट करना है ठगी पीली जमा करता परिवार के बैनर तले उन सब को 23 मार्च 2023 को सहीदी दिवस के अवसर पर करतब्य पतपर ले करके आना है सरकारें यदि भुगतान कर देती हैं तो भुगतान उत्सम मनेगा सरकारों का धन्यवाद ग्यापित किया जाएगा उन्हें देश की जनता आशीरवाद देगी और यदि 23 मार्च 2023 तक भी बट सैक 2019 की अनुपालना सुनिश्चित नहीं हुई 20 करोग ठगी पिले जमा करता परिवारों का भुगतान आरंब नहीं किया तो हम इस बेइमान सिस्टम का प्रतिकार करेंगे मतदान का बहिसकार करेंगे देश के पॉल्टिकल सिस्टम को द्वस्त करने का काम करेंगे एक नई व्यवस्था देश में लाने का काम करेंगे उस नई व्यवस्था के तहट हम हिंदुस्तान को हम अपनी पावन पवित्र भारत भूमी को ठग मुक्त बेइमान रहित रास्ट राज्य के रूप में इस्थापित करेंगे सबका भुकतान सुनिश्चित कराएंगे जिस तरह से माननी प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी ने देश में आदे घंटे के अंदर नोट बंदी कर दी थी रात को टीवी पर बोल करके रात के बारे बज़े जी एस्टी लागू कर दिया था सुबह साथ बज़े उठकर कालेक्रसी कानून वापस ले लिये थे एक मिनिट के अंदर अंदर तो जो उनकी तुरित काम करने की कार्य विधी है वो बहुत अच्छी है वो सेली उनकी हम चाहते हैं कि उसी सेली का परिचे देते हुए वो देश में अन्यमे जमाय योजनाय पावंदी कानून 2019 को तुरित प्रभाव से एक दिन के अंदर अंदर लागू करें सबका पैसा वापस करें अन्य था ये काम देश की 20 करोड ठगी पिलिद जमा करता परिवार स्वत्य करेंगे और स्वत्य करने का आर्थ होगा कि बर्तमान बेइमान सिस्टम का ध्वस्ती करण जिसमें तमाम वो जिम्मेदार लोग सम्मिलित होंगे जो सासन की कुर्शियों पर बैठे हैं न्याई की कुर्शियों पर बैठे हैं लेकिन वो सासन और न्याई की पावं पवित्र कुर्सियों को कलंकित करते हुए देश की संसद्वारा सर्वसंबती से बनाए गए अन्यमेजमा योजनाए पावंदी कानून 2019 का पालन नहीं कर रहे हैं कुर्सियों को न्याई की कुर्सियों को सासन की कुर्सियों को कलंकित करने का काम कर रहे हैं जिससे हमारा पू और सिद्धांत और पारदर्सता के साथ करेंगे दोस्तों मैं आप सब का आवान करता हूं आप सब से अपील करता हूं कि मिशन बुगतान भारत यात्रा के करिक्रमों में आप सब जादे से जादा संख्या में समिलित हों कल में योगेश्वर भगवान श्री क्रश्न की जनम भूमी मतुरा गया था, मेरे साथ मास्टर प्रताप सिंग जी थे, चोदरी विजंदर सिंग जी से, डॉक्टर भोपाल सिंग जी थे, दर्शन कुमार जी थे, और वहां का आयोजन हमारे वरिष्ट पाद्यक्ष राष्ट जी मन्य रामदेव गौतम जी ने किया था, आपने देखा होगा, हजारों निवेशकों की भीड मतुरा में सडकों पर उतर पड़ी थी, दो क्लो मीटर लंबा जुलूस था, अचानक जब हम कलेक्टरेट के अंदर प्रिवेश कर गया हमारा जुलूस, तो सासन प्रशासन क आए, वहां हाथ फेर फूल गए, तुरंत SDM साहवा आए, डियम साहब तो कार्याले से भागी गए सुनकर के के इतनी बड़ी भीड, डियम ओफिस के अंदर गुस गई है, ठगी पीड़तों की, अपना भुकतान की मांग करते हुए, भारत माता जिंदाबाद के नारे लग की, और कहा कि जो सासन का आदेश है, जो कानून है, उसकी अनुपालना की जाएगी, तमाम ठगी पीड़ी जमा करता परिवारों का, भुगतान सुनिश्चित करवाया जाएगा, दोस्तों, मैं चाहता हुँ, कि जो एजेंट साथी है, वो निवेसकों से डरें नहीं, घबर का भुगतान होगा, निश्चिंत रहें, तनाव ना लें, हमारे इस मिशन भुगतान भारत यात्रा कारेक्रम में सम्मिलित हों, अपने कानून का ज्यान बढ़ाएं, जागरूपता बढ़ाएं, अपने संगठन को मजबूत करें, और देश को ठगमुक्त बैवान रहित र कारेक्रम अपने अपने जन्पदों में या तैसीलों में आयोजित करने ही, वो तमाम साथी मेरा नम्मर नोट करने, मुझे सूचित करें, 7-8-27-58-1-2-13, इस नम्मर पर संपर्क करके, वाटसप करके, आप कारेक्रम ले सकते हैं अपने जन्पद में या तैसील में मिशन बहुतन भारत यात्रा कारिकरम का हम वहां आएंगे लेकिन दोस्तों थोड़ा सा एक चीज का भी खयाल रखें कि ये बड़ा अभियान है बड़ा अंदोलन है इसमें धनकी भी आवश्यक्ता है तो थोड़ा-थोड़ा धनसे भी सयोग किया करें चुकि जब आप धनसे सयोग करेंगे तो ये आंदोलन ये मिशन हम मजबूत होंगे और जादा सक्ति के साथ आपका भुगतान जल्दी से जल्दी करवा सकेंगे थोड़ा-थोड़ा करने की ज़रुवत है मैं यह नहीं कहता है कि कोई लाख दे पचास अजार दे एक-एक रुपे से भी आप सायोग के तो मूंद मूंद से घड़ा बढ़ जाएगा और हम निश्चिंत और निर्भीकता के साथ इस मिशन को इस कारवां को इस आंदोलन को आपके घर तक पहुचा देंगे आपका सबका आपके जिला इस्तर के माध्यम से भुगतान सुनिश्चित कराएंगे दोस्तों तो थो सो रुपे का या सो रुपे का या पांच सो का या एकी सो का या पांच हजार का सहयोग किया है दोस्तों चुकर बिना धनके उतनी तीब लगती से हमारा मिशन भुगतान भारत या